जय श्री राम दोस्तों, आज हम बात करेंगे करिकुलम एट डिफरेंट लेवल। कौन से कौन से वो लेवल होंगे? National, state and school. तो करिकुलम हम का National लेवल पर तैयार करेंगे, फिर करिकुलम को विभिन्न राज्यों और स्कूलों में भेज दिया जाएगा। हमारा जो संपूर्ण जो शिक्षा होती है वो किस पर टिकी होती है, किस पर बेस्ड होती है? करिकुलम पर बेस्ड होती है। डिफरेंट स्कूलों में डिफरेंट करिकुलम होते हैं, टाइम टू टाइम बदलते भी रहते हैं। इसमें को करिकुलर एक्टिविटीज़ भी आती हैं। को करिकुलर एक्टिविटीज़ जैसे कल्चरल प्रोग्राम हो गए, स्पोर्ट्स हो गए, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट भी आता है इसमें। तो इससे क्या होता है, बच्चे की आइडेंटिटी, बच्चे की आइडेंटिटी बनती है कि नहीं बनती है, और ऑलराउंड डेवलपमेंट भी होता है बच्चों का। तो ये क्या करता है, मैन पावर को भी तो एनहांस करता है। तो जो National एजुकेशन पॉलिसी थी 1986 में, इस इन्होंने एजुकेशन फॉर्मूला दिया था ten plus two plus three का। तो टेन मतलब क्या होता है, मेरिट, टू मतलब ट्वेल्थ और थ्री मतलब ग्रेजुएशन। तो इससे क्या होगा, सोशल डेवलपमेंट भी तो होगा। फिर रिमूवल ऑफ डिस्क्रिमिनेशन, मतलब हर जगह इक्वलिटी होगी। क्या होगा, एजुकेशन हम किसको देंगे, वुमेंस को भी मिलेगी। और क्या होगा, वुमेंस की इन्वॉल्वमेंट होगी हर एक फील्ड में। और किसको देंगे एजुकेशन, शेड्यूल कास्ट को भी दी जाएगी और उनको स्कॉलरशिप की स्कीम्स भी दी जाएगी। तो ये सब क्यों किया जा रहा है, ताकि शिक्षा सबको मिल पड़ मिल पाए कि नहीं। तो इसका मेन एम होता है कोई भी शिक्षा से अछूत ना रह जाए, मतलब एजुकेशन टू ऑल, मतलब हर एक को एजुकेशन दी जाए, हर एक को शिक्षा उपलब्ध हो, ये इनका मेन एम होता है। Thank you.